कठोपनिषद में प्रथम अध्याय के तृतीय वल्ली
पंद्रह।
पंद्रह नंबर मंत्र है। यह आत्मज्ञान रूपी मार्ग बहुत कठिन है। चुरस्य धारा निशिता दुरतया दुर्गम पतस्तत् कवयो वदन्ति।
जी।
हम्म? ऐसा बतलाया। अर्थात इस आत्मज्ञान रूपी मार्ग में चलने के लिए प्रमाद नहीं करना है। ठीक? थोड़ा सा भी प्रमाद नहीं।
जी।
प्रमाद का त्याग को कहा गया। क्यों ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि वस्तु ऐसी होती है। वस्तु जो आत्म तत्व है, अत्यंत सूक्ष्म है। नहीं? तो निरतिशय सूक्ष्म है। उससे सूक्ष्म और कोई नहीं है। नहीं? तो जितना जितना गुण अधिक होगा, गुण धर्म, वो वस्तु उतनी स्थूल होती है।
जी।
और जितने जितने गुण कम हो गए, उतनी वो सूक्ष्म होगी वस्तु। नहीं? और आत्मा में किसी प्रकार का गुण धर्म नहीं है। ये तो आत्मा में भेद मानते हैं कुछ लोग, तार्किक लोग। तार्किक लोग जो है, जीवात्मा परमात्मा है। जीवात्मा में गुण ज़्यादा है और ईश्वर में गुण कम है।
जी।
ऐसा मानते हैं। चौबीस गुण मानते हैं ना तार्किक लोग। तार्किक लोग चौबीस गुण मानते हैं, रूप, रस, गंध इत्यादि। तर्क संग्रह में आया।
जी।
उन चौबीस गुणों में से चौदह गुण मानते हैं जीव में। कितने गुण?
चौदह।
चौदह गुण मानते हैं, है ना? और ईश्वर में जो है चौदह गुण नहीं मानते हैं। कितने मानते हैं ईश्वर जानते हो? संख्यादि पाँच, बुद्धिर इच्छा यत्न, कितना हो गए? आठ हो गए। हाँ। संख्या, परिमाण, पृथकत्व, संयोग और क्या है? विभाग, पाँच हो गए।
जी।
हम्म, पाँच हो गए कि नहीं? बुद्धि मतलब ज्ञान, नित्य ज्ञान, नित्य इच्छा और यत्न, पाँच तीन आठ हो गए। ये ईश्वर मानते हैं लोग, नहीं?
जी। जी।
और जीव में चौदह गुण मानते हैं। जीव में कितने?
चौदह।
चौदह गुण मानते हैं। ये तार्किक लोग मानते हैं इसे। हम्म। बुद्धियादि षड़कम संख्यादि पंचकम भावना तथा धर्माधर्मो गुणा एते आत्मन से चतुर्दश। ये न्याय सिद्धांत मुक्तावली में है।
जी।
हम्म हम्म हम्म।
बुद्धि आदि छः है, संख्या आदि पाँच है, भावना है संस्कार, धर्म अधर्म, कितना हो गए? हम्म छः छः पाँच ग्यारह ग्यारह तीन चौदह चौदह हो गए, ऐसे मानते हो लोग। लेकिन ये वेदांत का जो आत, आत्मा है निर्विशेष है, इसमें किसी प्रकार का गुण धर्म नहीं है, ठीक है? इसलिए जिसमें किसी प्रकार का गुण धर्म है ही नहीं, उनकी सूक्ष्मता के विषय में कहना क्या है, अर्थात निरतिशय सूक्ष्म है वो, ठीक है? ये यहाँ पर पंद्रह नंबर श्लोक मंत्र में कहते हैं। पढ़ लिए कल?
कल पढ़ लिया था।
पढ़ लिए, एक बार पढ़ना चाहिए। अशब्दमस्पर्शमरूपमव्ययम्।
अशब्दमस्पर्श
मरूपमव्ययं तथा रसं नित्यमगन्धवच्च यत्।
तथा रसं नित्यमगन्धवच्च यत्।
अनाद्यनन्तं महतः परं ध्रुवं।
अनाद्यनन्तं महतः परं ध्रुवम्।
ध्रुवं निचाय नहीं होते, निचाय तन्मृत्युमुखात् प्रमुच्यते।
निचाय तन्मृत्युमुखात् प्रमुच्यते।
हम्म ये देखो शब्द कहाँ रहता है? शब्द कहाँ रहता है? पंच महाभूत में, पंच महाभूत में शब्द रहता है नहीं, और इसमें कोई शब्द, आत्मा में शब्द नहीं है। पृथ्वी, जल, तेज, वायु, आकाश, ये पांचों में शब्द रहता है नहीं। और स्पर्श, स्पर्श कहाँ रहता है? आकाश को छोड़ दो, सभी में स्पर्श रहेगा। आत्मा में कोई स्पर्श, किसको पकड़ते हो? आत्मा को पकड़ते हो कुछ? ये शरीर को पकड़ते हो, शरीर को।
शरीर
नाड़ी देखते हैं ना, डॉक्टर नाड़ी देखते हैं, किसको देखते हैं?
देखते हैं।
आत्मा को देखते हैं, नाड़ी को देखते हैं?
नाड़ी को, शरीर की नाड़ी को।
नाड़ी को, शरीर की नाड़ी को देखेंगे, है कि नहीं?
जी। जी।
मरूप अरूपम, जिसमें कोई रूप नहीं है। रूप रहता है कितने में रहता है? तीन, तीन भूतों में रूप रहेगा, जल, तेज और पृथ्वी। आत्मा में कोई रूप नहीं है। समझ में आया? तब जिसमें जब है ही नहीं शब्द आदि, तो कैसा होगा? अव्यय होगा, नित्य हो जाएगा वो।
जी।
मेले अव्ययम, उसका नाश नहीं होता है, है कि नहीं? हम्म, मतलब क्या है, ये आत्मा का वैपरीत्य कभी नहीं होगा। शरीर चाहे जन्मे चाहे शरीर मरे, और क्या, चाहे सृष्टि हो, चाहे प्रलय हो, आत्मा तो ज्यों का त्यों रहता है।
जी।
आत्मा ज्यों का त्यों है, सच में है कि नहीं?
जी।
इसलिए कह दिया अव्ययम तथा अरसम। रस कहाँ रहता है? रस हम्म जानते हो? पृथ्वी में रहेगा, जल में रहेगा, आत्मा में कोई रस नहीं है।
जी।
समझ में ना?
जी।
हम्म। नित्यम, इसलिए क्या हो गया? नित्य हो गया। और अगंधवच्च, गंध वाली कौन होती है? पृथ्वी।
जी।
गंध वाली पृथ्वी है कि नहीं? <clears throat> हाँ, रस भी नहीं कहता। और हाँ, वो रस कैसा है? रसो वैसा
रसो वै सः।
आनंद रूपी रस है, ना घटता है ना बढ़ता है।
जी।
ये आत्मा का जो आनंद रूपी रस है, है कि नहीं? वो ना घटेगा ना बढ़ेगा। अनादि अनंतम, उसके ना कोई आदि है। आदि मतलब कारण, परमात्मा का कोई कारण नहीं है, है ना? तो किसका कारण रहता है? जिसकी उत्पत्ति होती है उसका कोई कारण होगा। परमात्मा की उत्पत्ति नहीं होती है, कार्य नहीं है परमात्मा, इसलिए परमात्मा अनादि है कि नहीं?
जी।
और जिसकी उत्पत्ति होती है उसका नाश होता है। परमात्मा की ना उत्पत्ति ना नाश, ये तो शरीर का होता है कि नहीं? हम्म। इसलिए जन्मदिन मनाते हैं, किसका मनाते हैं?
शरीर का।
क्यों भाई, जन्मदिन किसका मनाते हो?
शरीर का।
शरीर का मनाते ना? हाँ, ये कार्ड में लिखना, शरीर का जन्मदिन हो रहा है, आप लोग पधारे, है कि नहीं?
हम्म।
अपना शरीर लेके आए।
हाँ, अपना शरीर लेकर आवे, सही कह रहे हो। हाँ, शरीर का शरीर का जन है
पागल हम लोग को पागल मानते हैं। ऐसे भी पागल मानते और पागल मानेंगे।
पागल और ज़्यादा मानेंगे तो अच्छा है, पागल मानेंगे तो बढ़िया है। <laughs> आजकल के पढ़े लिखे लड़के लड़कियां ना सब, ये सब दादी माँ लोगों को सब पागल ही मानते हैं। काय कौन से जमाने की है बोलते सब। हम्म। अनादि अनंतम महतः परम, महत मतलब यहाँ पर बुद्धि, ये बुद्धि से भी पर है, बुद्धि से भी सूक्ष्म है, क्योंकि आत्मा तो बुद्धि को भी जानता है ना।
जी।
हम्म, आत्मा बुद्धि से परे हो, बुद्धि से भी सूक्ष्म है, है कि नहीं?
बुद्धि से परे। जी जी। जी।
और क्या कहते हैं? ध्रुवम। ध्रुव, ध्रुव मतलब क्या है यहाँ पर? ध्रुव मतलब ध्रुव तारा नहीं है, ध्रुव का अर्थ होता है कूटस्थ नित्य है।
कूटस्थ नित्यवाणी
उसमें जिसमें कोई विकार नहीं होता है।
सत्य।
हम्म है ना? अविकारी है नित्य।
जी।
ये आत्मा कुटस्थ नित्य है। नहीं, भले ये सब कहानी बता रहे हो, इसको जानने से क्या होगा आत्मा को? ये बोलते हैं उस आत्मा को ये जान ले, नीचा आया मतलब जान करके वो आत्मा मेरा स्वरूप है। शास्त्र में जो लक्षण बतलाया वो लक्षण मेरा स्वरूप है। इसलिए नीचाय आत्म तत्व को जान करके, है ना, तत् तत् नीचाय, तत् मतलब आत्म तत्व, ब्रह्म तत्व, उसको जान करके मतलब अहम अस्मि परब्रह्म, इस प्रकार के जान करके मृत्यु मुखात प्रमुच्यते। मृत्यु मुखात प्रमुच्यते मतलब क्या? मृत्यु का गोचर। मृत्यु का गोचर क्या होता है? अविद्या, काम, कर्म, यही मृत्यु है। अपने स्वरूप के नहीं जानना, अपने स्वरूप को भूल जाओगे तो संसार में कामना होगी, और कामना की पूर्ति के लिए फिर कर्म करोगे, <clears throat> यही हो गया मृत्यु।
जी।
समझ में आया? कौन हो गया? अविद्या, ये मृत्यु का ये दरवाजा है, दरवाजा। मृत्यु मुख कहते हैं ना, ये मुख, मृत्यु का ये मुख दरवाजा है, ये कौन?
अविद्या काम करना।
अविद्या, काम, कर्म। हम्म, समझ में कि नहीं? इसके अंदर मृत्यु को जाता है व्यक्ति, उससे पार हो जाएगा, प्रमुच्यते। ठीक है। ये सब ये जुक्ति है, यहाँ पर जो जुक्ति बताया, कैसे जुक्ति देखो तुमको बता देता हूँ पहले। ब्रह्म अव्ययम, हम्म, क्यों? अशब्द, अशब्दादिमत्वात्, जिसमें शब्दादि नहीं है, है कि नहीं? जैसे पृथिव्यादि, जो अव्यय नहीं होगा वो अशब्दादि वाला नहीं होगा, मतलब शब्दादि वाला होगा। एक जुक्ति बता दिया, ठीक है। अब ब्रह्म अव्यय होने के कारण नित्य है, ब्रह्म नित्यम अव्ययत्वात्। हुआ कि नहीं हुआ? जो नित्य नहीं होगा वो अव्यय नहीं होगा, वो व्यय हो जाएगा, विनाशी हो जाएगा। अब ब्रह्म <clears throat> आ, क्या बोलते हैं, अव्यय क्यों है? बोलते कि कूटस्थ होने से, ध्रुव होने से, ये सब जुक्तियाँ सब। अथवा ब्रह्म नित्य क्यों है? जिसका ना आदि है, जिसका ना अनंत है, अंत है। आदि अंत से जो रहित हो जाएगा वो नित्य हो जाएगा। ये सब जुक्तियाँ हैं सब, ठीक है। यही विचार करना चाहिए, इसे अपने में घटाना चाहिए। मैं अव्यय हूँ, क्यों? ये शब्द आदि तो शरीर में है, मेरे में नहीं है। सच में कि नहीं आया? मैं नित्य हूँ क्योंकि मेरा कोई व्यय नहीं होता, शरीर का व्यय होता है, है कि नहीं?
मैं नित्य हूँ, ना मेरी आदि होती है, ना मेरा अंत होता है। उत्पत्ति और नाश किसका होता है? शरीर का होता है। इस प्रकार ये युक्ति है ये। <clears throat> भाषा देख लो। अशब्दम अस्पर्शम अरूपम अव्ययम तथा अरसम नित्यम अगंधवच्च यत्, ऐसा आत्मतत्व है। एतद व्याख्यातम, इस मंत्र के द्वारा ये व्याख्यान हुआ। क्या? ब्रह्म अव्ययम, ब्रह्म तो अव्यय है, इसका व्यय नहीं होता है, मतलब इसका क्षय नहीं होता है।
जी अब का जी।
अव्यय मतलब अक्षय, क्षय नहीं होता है, ठीक है।
अच्छा अच्छा नहीं होता है ना। जी।
हम्म। <clears throat> इधर शरीर का होता है, शरीर में कितना विकार जानते हो?
नहीं।
नहीं जानते हो? छह विकार है, याद करो।
जी।
जायते अस्ति विपरिणमते अपक्षीयते विनश्यति, कितना हो गया? हम्म, छह हो गया ना।
जी। छः
जायते मतलब उत्पत्ति, उत्पत्ति शरीर की उत्पत्ति होती है, नहीं?
छह विकार होते हैं।
हाँ, छह विकार होते हैं।
जी।
फिर उसके बाद क्या होता है मालूम है? उसके बाद रहता है शरीर, अस्थि रहता है। फिर क्या होता है? हाँ, जायते अस्थि वर्धते, बढ़ेगा और क्या, दूध मलाई खा कर बढ़ेगा, बढ़ेगा कि नहीं?
जी।
फिर क्या होता है? हाँ, अपक्षीयते, हम्म, अपक्षीयते, जायते अस्थि वर्धते विपरिणामते। हाँ, विपरिणाम होता है ना, बस ऐसे विपरिणाम मतलब क्या होता है? कभी फूलता है, कभी क्यों हो जाता है, क्या है, ऐसा बोले।
क्या होता है? फूटता है।
अरे शरीर वगैरह नहीं फूल जाता है कभी, यही विपरिणाम होता है क्या, मोटा मोटा इसी प्रकार होता है क्या, इसको कहते हैं विपरिणाम।
जी। हम्म।
फिर क्या होता है? अपक्षयते, चालीस पचास साल के बाद क्या होता है? धीरे धीरे क्षीण होने लगता है और अंत में विनश्यति, नष्ट।
फिर परिभाषा बोल देना एक बार।
जायते अस्ति मतलब शरीर में छह विकार होते हैं, षड्भाव विकार कहते हैं।
जी। षडभाव विकार। जी।
यास्क मुनि ने कहा, यास्क मुनि, हम्म, मुनि का नाम है यास्क मुनि ने इस शरीर के छह विकार कहे हैं, उसने छह विकार कहा।
यास्क मुनि। जी।
जायते अस्ति, हाँ, वर्धते विपरिणमते अपक्षीयते विनश्यति, ये छह विकार है। ये विकार शरीर का होता है, मेरा नहीं होता है। मैं तो अविकारी हूँ, मैं कूटस्थ नित्य हूँ, ठीक है।
जी।
ये चिंतन करना चाहिए।
जी।
देखो, <clears throat> भाष्य है, यदि ही शब्दादिमत तद वेति, जिसमें शब्दादि गुण रहेगा उसका नाश होता है। इदम तो ये जो आत्मतत्व है, अशब्दादिमत्वात् अव्ययम न वेति न च्यते। इस आत्मा में तो कोई शब्दादि गुण नहीं है, है कि नहीं? इसलिए न वेति का अर्थ हो गया न च्यते।
जी।
हम्म? अतएव इसलिए भाष्य ही चल रहा है, इसमें कोई टीका नहीं है। नित्यम, इसलिए आत्मा नित्य है।
जी।
हम्म? और यदि वेति तद अनित्यम, भाई जिसका नाश होता है वो होता है अनित्य। इदम तो न वेति, लेकिन इसका तो नाश नहीं होता है आत्मा का, इसलिए आत्मा नित्य है। आत्मा मतलब मैं, हाँ आत्मा मतलब मैं, हाँ ऐसा लग रहा हो।
मैं मैं। जी।
इतश्च नित्यम अनादि अविद्यमानादि, और इसलिए भी आत्मा नित्य है। क्यों बोलते हैं कि अनादि, अनादि मतलब क्या? अविद्यमान आदि। आदि किसको बोलते हैं? कारण को, है कि नहीं? आदि किसको बोलते हैं? कारण को। कारण पहले रहता है ना, कार्य बाद में होता है।
जी।
और अनादि का मतलब क्या होता है? हाँ, जिसका कोई कार्य नहीं है उसको बोलते हैं अनादि, है कि नहीं?
जी।
तो महादेव का क्या कारण है? कौन है महादेव का कारण?
अनादि।
महादेव का कारण कौन है? कोई नहीं है।
कोई नहीं।
तो महादेव अनादि है, है? अनादि अनंत का है कि नहीं?
अनादि अखंड।
<laughs> हाँ। अस्य तत् इदम अनादि, ये जो आत्मा है अनादि है। यदि आदिमत तत्कार्यत्वात् अनित्यम, और जिसका कोई आदि हो कारण हो वो कौन होगा? कार्य तो होगा नहीं, भाष्य नहीं मिला तेरे को।
जी चल रहा है।
हम्म और जो कार्य होगा अनित्य होगा, अनित्यम।
हम्म।
और जो कार्य होगा उसका नाश कहाँ पर होगा? उसका लय अपने कारण में होगा।
जी।
घट उत्पन्न होता है मिट्टी से, हाँ मिट्टी में, ये बोलते हैं कि मिट्टी से आया है तो मिट्टी में जाएगा, बोलते हैं कि नहीं?
मिट्टी में। मिट्टी मिट्टी मिल जाएगा।
मिट्टी में मिल जाएगा। कहाँ कब बोलते हैं? श्मशान में बोलते हैं।
हाँ।
मिट्टी से आया है तो मिट्टी में जाएगा, तो वो कितना वैराग्य होता है। कहाँ पर?
शमशान में।
श्मशान में तो बहुत लोगों का वैराग्य हो जाता है, सही है ना भाई? श्मशान में बहुत लोगों का वैराग्य।
महाराज जी वो वो भी फालतू का होता है वो बीड़ी पीते पीते ऐसा बोलते हैं।
<laughs>
अनुभवी है।
बीड़ी पीते पीते।
अच्छा।
हाँ, नास्तिक
हाँ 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 बीड़ी जैसे जल करके वो समाप्त हो जाता वो भी जलेगा। हाँ बीड़ी पीते ये नहीं जानता है कि मैं भी ये जल करके बीड़ी की तरह <laughs> मिट्टी में चला जाऊँगा। हाँ बीड़ी भी ऐसा बोलता होगा। हाँ हाँ तू जैसे मेरे को जला रहा है मैं भी जलाऊँगा तेरे को।
जी
है कि नहीं? ठीक है हाँ चलो।
जी।
यथा पृथिव्यादि हो गया है ना। इदम तो ये जो आत्मतत्व है सर्व कारणत्वात् अकार्यम नहीं, ये आत्मा तो सबका कारण है, कार्य नहीं है इसलिए अकार्यम। और जो कार्य नहीं होगा वो नित्य होगा, इसलिए अकार्यत्वाद नित्यम न तस्य कारणमस्ति यस्मिन् प्रलीयते। इसका कोई कारण यदि होता ना आत्मा का, तब तो आत्मा उसमें लीन होता है,
जी।
है कि नहीं? आत्मा आत्मा का कोई कारण होता तो आत्मा कहीं लीन होता है, आत्मा का कोई कारण ही नहीं है, समझ में कि नहीं?
जी।
तथा अनंतम, अनंत भी है ये, क्योंकि आत्मा का कोई अंत ही नहीं है। देखो आगे, अविद्यमानो अंत कार्यमस्य तदनंतम, है कि नहीं? अंत किसका होता है? कार्य का। आत्मा कार्य है? हम्म आत्मा देखा जाए तो कारण भी नहीं है, कार्य भी नहीं है, है कि नहीं?
जी। जी।
देखो देखो आ लिखते हैं, यथा कदल्यादेः फलादि कार्य उत्पादनपि अनित्यत्वं दृष्टम। हम्म जैसे कह दिया कदली, कदली, कदली का पेड़ देखे हो? कदली का पेड़, कदली का पेड़ देखे हो? केले का?
हाँ देखे।
हाँ, फिर क्या है?
मैं कदली नहीं समझ रहा था केला।
अरे कदली, संस्कृत में कदली फल बोलते हैं केले को।
जी।
तो केले में फल आ गया, फल आ गया तो फिर दोबारा फल नहीं आता, समाप्त हो जाएगा वो।
जी।
एक केले का ये स्वभाव होता है, केले का पेड़ में तो फल आ गया, उसके बाद केले का पेड़ दोबारा तो आएगा नहीं।
जी केला भी नहीं पेड़ भी नहीं।
हाँ, केला भी नहीं, पेड़ भी नहीं, समाप्त हो जाएगा वो।
जी।
कितना ही पानी डालते रहो उसके बाद फिर फल नहीं आ सकता है, ये एक बार देता है केले का, नहीं।
हाँ।
<clears throat> ये स्वभाव है। इसलिए क्या कह रहे हैं, फल आदि कार्य उत्पादन ना, फल जब उत्पन्न हो गया तो नष्ट हो जाएगा, है कि नहीं? हाँ, इसलिए अनित्यत्वम दृष्टम, केले आदि फल कैसे होते हैं? अनित्य होते हैं। न च तथापि अंतवत्तम, है ना? लेकिन ये आत्मा ऐसा नहीं है जिसका अंत हो जाए, ब्राह्मणों अतोपि नित्यम, इसलिए ब्रह्म नित्य है। अब महता परम बात मतलब महतत्व बोलो।
जी पिछली पंक्ति में यहाँ पर पुस्तक में है प्रलीयते है।
हम्म।
और गीता प्रेस में प्रलीयेत है मतलब विधि लिंग के हिसाब से प्रलीयेत होना चाहिए ना।
हाँ प्रलय नहीं, ऊपर भी तो प्रलीयते है। दो जगह और प्रलीयते हैं।
कहाँ ऊपर कहाँ महाराज जी?
कारण है कारण है प्रलीयते, दूसरी पंक्ति में देखो।
हाँ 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 कारण प्रलीयते।
और यहाँ पर भी हम्म
हाँ। हाँ तो मतलब गीता प्रेस में ऊपर तो प्रलीयते है और नीचे प्रलीयेत है क्या होना चाहिए?
मैं देख रहा हूँ, रुको। इदम तो सर्वकारणतः अकार्यम अकार्यत्वा नित्यम न तस्य कारणमस्ति। यस्मिन् प्रलीयत ठीक है। इसका कोई कारण नहीं है।
दोनों जगह पे दोनों जगह पे है।
प्रलीयत हाँ प्रलीयत गीता प्रेस का ठीक लग रहा है।
हाँ और पहला वाला?
प्रलीयत वो ठीक है वो।
पहला वाला ठीक है दूसरा वाला प्रलीयते ठीक है
हाँ हाँ मुझे ऐसा लग रहा है। हाँ यदि इसका कोई कारण होता तो जिसमें कि क्या होता है? लीन होता है कि नहीं? ये तात्पर्य न तस्य कारणमस्ति यस्मिन, है ना, प्रलीयत। हाँ ये ठीक, प्रलीयत पाठ ठीक है अच्छा लग रहा है।
ठीक है ठीक है महाराज।
हम्म आगे चलो, आगे बढ़े।
जी।
महतो मतलब महतत्वाद बुद्ध्याख्यात परम विलक्षणम, है ना? तो महतत्व मतलब समष्टि बुद्धि, ये बुद्धि से भी पर है। पर मतलब विलक्षणम, आत्मा बुद्धि से विलक्षण हो गया ना, क्योंकि बुद्धि को तुम जानते हो, इसलिए तुम बुद्धि से अलग हो, नहीं? हम्म, ऐसे कहते ना, मेरी बुद्धि अभी ठीक है, मेरी बुद्धि अभी अस्थिर है, बोलते कि नहीं?
जी।
स्थिर अस्थिर बुद्धि को तुम जानते हो, इसलिए आत्मा बुद्धि से पर है, विलक्षण है।
हम्म हम्म।
बुद्धि दृश्य है, आत्मा चेतन है, दृक है, साक्षी है। समझ में आया? ये कह रहा आगे देख लो भाष्य। नित्य विज्ञप्ति स्वरूपत्वा सर्वसाक्षी, आत्मा तो नित्य विज्ञप्ति स्वरूप, ज्ञान स्वरूप है ये, इसलिए सबका साक्षी, सर्वसाक्षी। इसलिए केनोपनिषद में सुने हो, प्रतिबोध विदिता मतम, घट ज्ञान पट ज्ञान मट ज्ञान, कितने भी ज्ञान हो जाए इंद्रियों से, लेकिन सभी ज्ञान को तुम जानते हो। हम्म, मुझे घट ज्ञान हुआ, मुझे पट ज्ञान हुआ, मट ज्ञान हुआ, बोलते कि नहीं? इसलिए सभी वृत्ति रूपी ज्ञानों का ये साक्षी है आत्मा।
देखो आगे। सर्वभूतात्व, सर्वभूतात्मत्वात् ब्रह्म। सभी भूतों के अंदर ही ब्रह्म है है ना? इसलिए क्षेत्रज्ञम चापिमा विद्धि सर्वक्षेत्र भारत, गीता में कहते हैं, ये सब के शरीर में ये आत्मा है। नहीं? उत्तम ही ऐसा सर्वेशु भूतेषु इत्यादि। इसलिए पहले कह दिया सर्वेशु भूतेषु गुण, नहीं? ध्रुवम च कूटस्थम नित्यम, ये आत्मा कैसा है? ध्रुव। ध्रुव का अर्थ देखो लिख दिया, कूटस्थ नित्य है।
जी।
हाँ क्योंकि ये आत्मा दो प्रकार का नित्य मानते हैं सांख्य लोग। ये त्रिगुणात्मिका प्रकृति है, परिणामी नित्य, और आत्मा कूटस्थ नित्य मानते हैं, है ना? तो हमारे यहाँ तो नित्य एक ही है, बस कूटस्थ नित्य ही नित्य है। दो भेद नहीं करते हैं, परिणामी नित्य, कूटस्थ नित्य। जो कूटस्थ है वही नित्य है, जिसका कोई विकार नहीं है और हमेशा रहे उसको क्या बोलते हैं?
कूटस्थ।
कूटस्थ नित्य। ठीक है।
जी।
हम्म। न पृथिव्यादिवत आपेक्षिकम नित्यत्वम। देखो आपेक्षिक नित्यत्व होता है, कार्य की अपेक्षा से कारण को बोलते हैं नित्य। जैसे मृत्तिका इत्येव सत्यम, घट की अपेक्षा से मिट्टी को सत्य कहते हैं, नित्य कहते हैं। तो आपेक्षिक नित्य हो गया कि नहीं?
जी।
ऐसा आत्मा नहीं है, आपेक्षिक नित्य नहीं है, इसकी अपेक्षा से ये नित्य है, ऐसा नहीं यहाँ पर निरतिशय नित्य है, मतलब हमेशा रहता है आत्मा और कभी नाश नहीं होता है। समझ में आया? तद एवं भूतम ब्रह्मात्मानं निचाय, ऐसे ब्रह्म रूप जो आत्मा है उसको साक्षात्कार कर लेने पर अवगम्य तम आत्मानम, वो ब्रह्म तो अपना स्वरूप है ना, तो मृत्यु मुखात प्रमुच्यते कहा ना, मृत्यु गोचर, मृत्यु मुख मतलब मृत्यु का गोचर है ना, मतलब मृत्यु का विषय। अविद्या काम कर्म लक्षणा प्रमुच्यते वियुज्यते, मतलब इसको लेकर के ये जन्म मृत्यु चक्र चलता है। संसार रूपी जो चक्र चलता है ना, किसके कारण? अविद्या काम कर्म। काम मतलब कामना, काम का अर्थ कामना,
जी। अविद्या अज्ञान।
कर्म, हाँ, अज्ञान से कामना होती है, अब कामना से फिर कर्म होगा।
अविद्या का कर्म। ठीक है कामना से कर्म होता है। समझा।
ये क्रम है, अविद्या कामना कर्म, इसी से फिर क्या होता है? संसार रूपी मृत्यु होता है। समझ में कि नहीं? और आत्म तत्व का ज्ञान हो गया, अविद्या की निवृत्ति, अपने स्वरूप को तुम जान लोगे, मैं तो आनंद स्वरूप हूँ, हैं? तो कहाँ जाना चाहोगे? ब्रह्मलोक जाना चाहोगे कि स्वर्ग जाना चाहोगे?
कहीं नहीं।
कामना रहेगी?
कहीं नहीं।
नहीं रहेगी। अपने स्वरूप आनंद को न जानने पर कामना होती है।
कामना जब है ही नहीं तो क्या कर्म होगा? कोई कर्म नहीं होगा। धन्यवाद कि नहीं? न पाप, न पुण्य, ठीक है? वियुज्यते, इससे रहित हो जाता है। प्रस्तुत विज्ञान स्तुत्यर्थम आह श्रुति। ही ऐसा जो विज्ञान है, है ब्रह्म विद्या विज्ञान ब्रह्म विद्या पराविद्या, उसकी स्तुति के लिए श्रुति बोलती है है ना? स्तुति की जा रही है। कौन कर रहे है? स्तुति कौन कर रही है? श्रुति भगवती ज्ञान की स्तुति। ज्ञान को अवश्य प्राप्त करो, ये कह रही है। नाचिकेतमुपाख्यानम, बोलो
नचिकेत अच्छा जी।
बोलो ऊपर।
नाचिकेत
नाचिकेतमुपाख्यानम
नाचिकेतमुपाख्यानं
मृत्यु प्रोक्तम सनातनम।
मृत्युप्रोक्तं सनातनम्।
उक्त्वा श्रुत्वा च मेधावी
उक्त्वा श्रुत्वा च मेधावी।
ब्रह्मलोके महीयते।
ब्रह्मलोके महीयते।
हम्म ये देखो, ये गुरु शिष्य का संवाद है ना? ये संवाद है, विवाद नहीं है। गुरु से लेकर गुरु चले में कोई विवाद होता है क्या?
नहीं नहीं।
संवाद होता है। इसको कहते हैं उपाख्यान मतलब संवाद। नाचिकेतम, नचिकेता को प्राप्त हुआ ना ये? जब राजा नचिकेता को सुनाया, इसलिए कहते हैं नाचिकेत उपाख्यानम।
हम्म।
श्रुति बोलते हैं, देखो चेले के नाम से इसका नाम हो रहा है।
किनका?
चेला चेला, नचिकेता नहीं क्या चला?
हाँ। यमराज जी का।
और क्या, कौन है नचिकेता का चले? ये आचार्य का नचिकेता है।
हाँ। जी।
देखो ये आख्यायिका का नाम है नाचिकेता।
जी।
हम्म मतलब मामूली आदमी हो?
नचिकेता।
हम्म मामूली है?
नहीं नहीं।
नहीं है, है ना? हाँ ऐसा होता है। मृत्यु प्रोक्तम सनातनम। और आ, किसने कहा ये संवाद को? मृत्यु, जमराज ने कहा है कि नहीं? अरे वेद है ना ये, और वेद तो अनादि है, इसलिए कहते हैं सनातनम, चिरकाल से, वेद तो चिरकाल से, अनादिकाल से चल रहा है, इसलिए इस कथा को बोल दिया सनातनम।
जी। जी।
समझ में? उसको जो सुनाता है, उक्त्वा, इसको जो सुनाता है दूसरे को, और जो स्वयं सुनता भी है कहीं से, है ना, महापुरुष के मुख से, मुखारविंद से, उसको अवश्य कहीं ना कभी, कभी ना कभी ज्ञान तो हो जाएगा, मेधावी।
हम्म। जी। ऐसा होता है।
हम्म तो ज्ञान का फल क्या है? ब्रह्मलोके मह्यते, ब्रह्म रूप जो लोक है उसको मतलब परमात्मा को प्राप्त कर लेगा, परमात्मा का स्वरूप हो गया वो, इसलिए मह्यते महापूजायाम उपास्य हो जाए, ज्ञान की स्तुति हो रही है।
जी।
और ज्ञान हो जाएगा तो लोग उसकी पूजा करेंगे, ये तात्पर्य नहीं यहाँ पर।
हाँ।
ज्ञान का फल हो गया परमात्मा को प्राप्त कर लेना, समझ में कि नहीं? ज्ञान की स्तुति हो रही है ना।
जी।
भाष्य देख लो। नाचिकेतम, इस उपाख्यान मतलब आख्यायिका, संवाद। इसको नाचिकेत क्यों कह दिया? नचिकेतसा प्राप्तम, नचिकेता ने प्राप्त किया ना गुरु से। हम्म? किसको प्राप्त किया? सुनते नहीं हो?
जी।
नचिकेता ने क्या प्राप्त किया? ये जो उपदेश है है ना?
जी जी।
प्राप्त किया? हम्म नाचिकेतम मृत्युना प्रोक्तम। अब जमराज ने उपदेश किया, ये मृत्यु प्रोक्तम इदम आख्यानम। ये जो आख्यायिका जो कथा है, उपाख्यान, है ना? कितने बल्ली है इसमें? तीन बल्ली है ना?
जी।
हाँ, प्रथम, द्वितीय और तीसरी।
जी।
प्रथम अध्याय में तीन बल्ली है, आगे फिर तीन बल्ली आएगी। बल्लीत्रय लक्षणम सनातनम क्यों कहा? चिरंतनम, ये वेद है ना, इसलिए वैदिकत्वात्, ये आख्यायिका वैदिक आख्यायिका है। उसको जो उक्त्वा कह करके किसको सुनाओगे? ब्राह्मणेभ्यः, है कि नहीं? इसको ब्राह्मण है मतलब साधक को ये सुनाता है, है ना? श्रुत्वा आचार्यभ्यो, और सुनोगे किससे? आचार्य के मुख से सुनोगे। कौन सुनेगा? मेधावी। मेधावी सुनेगा ना, विवेकी सुनेगा, और उनको ज्ञान प्राप्त हो जाएगा, है कि नहीं? ब्रह्म लोक बोल दिया, ब्रह्म लोके मह्यते, ब्रह्म एव लोक ब्रह्मलोक। वहाँ पर ब्रह्मलोक नहीं, हिरण्यगर्भ में जो है वो ब्रह्मलोक नहीं कह रहे हैं, ब्रह्म ही यहाँ पर प्राप्तव्य है, इसलिए लोक अर्थ प्राप्तव्य।
जी।
ब्रह्मलोक तस्मिन मह्यते मतलब आत्मभूत उपास्य भवति, वो परमात्मा स्वरूप हो जाएगा ना ज्ञानी। ब्रह्मवेद ब्रह्मे भवति, इसलिए ज्ञान का फल हो गया ब्रह्म रूपता की प्राप्ति, इसलिए ज्ञान की स्तुति है यहाँ पर। <clears throat> और एक मंत्र है, उसको पूरा कर ले, देखो पूरा हो जाएगा इसका। य इमं परमं गुह्यं
य इमं परमं गुह्यं
श्रावयेद् ब्रह्म संसदि
श्रावयेद्ब्रह्मसंसदि
प्रयतः श्राद्धकाले वा
प्रयतः श्राद्धकाले वा।
तदानन्त्याय कल्पते अन्त्याय तदानन्त्याय कल्पत इति।
तदानन्त्याय कल्पते।
अनन्त्याय।
तदानन्त्याय कल्पत इति।
देखो, यो कोई इस ग्रंथ को इमं, ये प्रथम अध्याय तीन बल्ली है, इस ग्रंथ को है ना श्रावयेत सुनाता है, लेकिन ये मामूली नहीं है।
जी।
परमम गुह्यम अत्यंत ये गोपनीय है, गोपनीय ये जो है ना ये कथा है ज्ञान का उपदेश है, अत्यंत गोपनीय है ये।
जी।
मतलब सबको नहीं सुनाना चाहिए, ये तात्पर्य हुआ ना।
जी।
मंत्र सबको दिया जाता है क्या? नहीं दिया जाता है सबको। अधिकारी हो तो देते हैं।
जी।
इसी प्रकार ये भी तो मंत्र है ना, सबको नहीं दिया जाता, नहीं सुना जाता है।
मंत्र है। जी।
इसलिए कहते हैं ब्रह्म संसदी, ये विद्वानों की सभा, मतलब विद्वानों को सुना जाता है ये।
ओ।
समझ में है कि नहीं? ठीक है, ये श्राद्ध काल में भी सुनाते हैं ना, इसलिए बोलते हैं कैसे सुनाओगे? प्रयतः, वो शुद्ध होकर, सुनाने वाला शुद्ध होना चाहिए।
ओ जी।
सुनाने वाला शुद्ध होकर के सुनाओ, अच्छे कपड़ा पहनो, स्नान आदि करके जो है पहनो, है ना, भस्म तिलक सब धारण करके, माला पहन करके उसको सुना, इसको सुनाना पड़ता है।
जी।
हम्म, ये शुद्ध होना पड़ता है कि नहीं? ऐसे सुना दोगे?
नहीं नहीं।
हम्म, ऐसे नहीं सुना जाता है, ठीक है। <laughs> ऐसा नहीं कि चाय पीते पीते सुनाओ इसको।
नहीं नहीं।
हाँ, क्यों भाई? चाय भी चुस्की भी लेते रहो और सुनाते रहो मंत्र, ऐसा है क्या?
नहीं।
<laughs> शुद्ध होके, प्रातः मतलब शुद्ध होकर के श्राद्ध काल है, श्राद्ध के समय ना, श्राद्ध काल होता है ना, पिंडदान देते हो ना उस समय, पितृपक्ष के समय, और भी मान लीजिए कुछ हो गया, निर्वाण का पुण्यतिथि आदि में भी, हम्म, ये है।
हम्म।
तदानंत्याय कल्पते, इसलिए हम लोग पाठ करते हैं, नहीं तो हम लोगों का क्या प्रयोजन है?
जी।
हम लोगों को देख करके सुन करके और कुछ लोग करें, इसलिए हम लोग पाठ करते हैं, नहीं तो हम लोगों का क्या प्रयोजन है? क्यों, कोई प्रयोजन है?
नहीं।
है ना? तो हम लोगों को देख करके कोई अनुकरण करे, इसलिए हम लोग पाठ कर लेते हैं, नहीं तो हमारा कोई प्रयोजन तो ही नहीं है कि नहीं? <clears throat> तदानंताय कल्पते, ऐसा जो उस पुरुष का जो श्राद्ध होगा वो अनंत फल को प्राप्त करेगा। वो ये अनंत्याय है ना, अनंत्याय अनंत फल का योग्य होगा। सुनते हो? जिस श्राद्ध में ये पाठ किया जाएगा वो श्राद्ध रूपी जो कर्म है ना, अनंत फल को प्राप्त करने में योग्य होगा। समझ में कि नहीं? इसकी बड़ी महिमा है। ये जो तीन अध्याय ना, प्रथम अध्याय हुआ, ये तीन बल्ली, इसकी बड़ी महिमा है।
हम्म।
तदानंताय कल्पते दो बार कह दिया ग्रंथ, ये अध्याय की बड़ी समाप्ति के लिए। भाष्य थोड़ा देखो। यह कश्चित जो कोई इमं ग्रंथम, ये जो ग्रंथ है तीन बल्ली, हम्म, परमम मतलब प्रकृष्टम गुह्यम गोपयम गोप्यम, ये गोपनीय मतलब क्या है, सबको नहीं सुना जाता है, इसको ये कोई सुनाता है श्रावये ग्रंथ तो अर्थदश्च, चाहे ग्रंथ का पाठ केवल कर ले अथवा अर्थ चिंतन के साथ पाठ करे, अर्थ के साथ, अर्थ के साथ सुनावे मतलब भाष्य आदि के साथ सुनावे, अथवा केवल मंत्र मंत्र सुनावे।
जी।
समझ में कि नहीं? <clears throat> किसको सुनावे? ब्राह्मणा नाम संसदी मतलब ब्रह्म संसदी। ब्राह्मणों के सभा में मतलब मतलब बैठे हैं, श्राद्ध आदि काल में बैठे हैं। प्रयत्न मतलब शुचिर्भूत्वा शुद्ध होकर के, अथवा श्राद्ध काले वा हम्म श्रावे सुनावे भुंजाना नाम जो भोजन पा रहे हैं ना, है ना, महात्मा लोग, ब्रह्मचारी लोग, है कि नहीं, वेद पाठी लोग, उनको बुला करके भोजन कराते हो, उसको फिर सुनाओ। ये परंपरा है, ठीक है। तत्श्राद्धम, तो वो जो श्राद्ध कर्म हो रहा है, अस्य साधक का है ना, उपासक का, ठीक है, अनंत्याय अनंत फलाय कल्पते संपदे, वो अनंत फल वाला हो जाएगा। कौन कर्म? जिस कर्म में ये पाठ किया जाता है, श्राद्ध कर्म, ठीक है। संपद्यते दो बार कह दिया, द्विवचनम मतलब दो बार कहना, कौन सा दो बार हुआ? तदा अनंत्याय कल्पते, तदा अनंत्याय कल्पते, ये अध्याय की परिसमाप्ति के लिए है, ठीक है। हम्म। इति तृतीयावल्ली प्रथम अध्याय समाप्तः। इति कठोपनिषदि प्रथमाध्याये तृतीयावल्ली भाष्यं समाप्तम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः।